Friction important है, यह हमें walk करने में, चीजों को hold करने में, boat पर लिखने में और car को stop करने में भी help करता है लेकिन कभी-कभी हमारी life को भी difficult कर देता है, यह चीजों को move करना difficult बना देता है इसके कारण machines, tires और हमारे shoes में wear and tear हो जाता है इसलिए कभी-कभी हमें friction increase करने की ज़रुत होती है, तो कभी-कभी हम friction को decrease करना चाहते है तो आएए देखते हैं कि ऐसा हम कैसे कर सकते है हमें पता है, frictional force contact में आने वाली surfaces के nature पर depend करता है यह rough surfaces के लिए higher होता है, जबकि smooth surfaces के लिए lower होता है इसलिए friction increase करने के लिए हमें surface की roughness increase करनी चाहिए और इसलिए हमारे shoe, sole और tires में यह patterns बने होते हैं यह friction increase करने में और हमें slip होने से बचाते हैं और अगर हमें friction decrease करना हो, तो हम surface को smooth करते हैं क्या आपने कभी skating ring देखा है? Skating ring की surface highly polished होती है ताकि friction कम हो कम friction होने का मतलब है कि speed बहुत ज्यादा होगी Surface को smooth बनाने के लिए हम एक और चीज यूज करते हैं जिसे lubricant कहते हैं Lubricants usually liquid state में होते हैं किसी rough surface में lubricants peaks और valleys के बीच में fill हो जाते हैं जिससे एक surface के ऊपर दूसरा surface slide कराना easy हो जाता है इस तरह से यह friction reduce करता है इसलिए आपको regularly अपनी bicycle lubricate करनी चाहिए जिससे आप bicycle smoothly ride कर सकते हो और उसकी different parts में wear and tear भी रोग सकते हो और यह same चीज wet surfaces के लिए भी true है water, peaks और valleys के बीच में fill हो जाता है और friction को reduce करता है इसलिए wet surface, dry surface के comparison में कम friction exert करता है यही reason है कि अगर carefully ना चले तो हम wet marble surface पर slip हो जाते है तो अभी तक हमने जो भी methods देखे इसमें surface में change होने के कारण friction increase या reduce होता है लेकिन हजारों साल पहले humans ने कुछ ऐसा invent किया जिसके कारण friction से deal करना काफी आसान हो गया Yes, wheels जब हम wheels use करते हैं तो peaks और valleys एक दुसरे के उपर roll करते हैं तो इस case में sliding friction की जगर rolling friction लगता है और इसकी values static या sliding friction के comparison में काफी कम होती है तो हम sliding motion को rolling motion में convert करके friction को reduce कर सकते हैं example के लिए ball bearing लेते हैं हम ball bearing में sliding motion को rolling motion में convert करने के लिए spheres यूज़ करते हैं आपने इसे काफी सारी machines में देखा होगा दूसरी चीज जो matter करती है वो है weight हमें पता है कि weight increase होने पे friction भी increase होता है तो अगर आप अपने घर में रखे उस heavy cupboard को move नहीं कर पा रहे हैं तो आपको इसे खाली करके move करने का try करना चाहिए ताकि उसका weight reduce हो जाए जिसके कारण friction force भी reduce हो जाएगा जबकि कभी कभी friction increase करने के लिए हमें weight increase करने की जुरत पड़ती है इक्जामपल के लिए हम table पर रखे paper को slide होने से बचाने के लिए paper weight उसकरते हैं तो आज के लिए बस इतना है आई ए recap करते हैं कि हम friction को कैसे increase या decrease कर सकते हैं हम friction को decrease करने के लिए surface को smooth कर सकते हैं lubricant use कर सकते हैं, surface wet कर सकते हैं और wheels use कर सकते हैं ball bearing भी use कर सकते हैं या फिर body का weight reduce कर सकते हैं और friction को increase करने के लिए surface की roughness increase कर सकते हैं surface को dry कर सकते हैं या body का weight increase कर सकते हैं I hope कि फ्रिक्शन के बारे में सीखना आपकी डेली लाइफ में भी हेल्फुल होगा Keep learning and I'll see you soon